Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि रोज़ सुबह 11 बजे आपको जीके का टेस्ट मिलता है, तो मैं जीके के टेस्ट के साथ आ गया हूं। और दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं पिछले एक महीने से बिल्कुल डेडिकेशन के साथ मैं आप लोगों को यूपी जेल वार्डर की तैयारी करवा रहा हूं, ठीक है ना। तो बस आपसे इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचा दीजिएगा, क्योंकि आपका केवल एक लाइक he मुझे इतना मोटिवेशन दे देता है कि आगे चलकर इससे अच्छे और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाता रहूँ। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा दोस्तों, जो करंट अफेयर्स की हम लोग आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा हम लोगों का एफर्ट लगता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन आप लोग उस वीडियो को देख नहीं रहे हैं। तो मेरी हर स्टूडेंट से गुजारिश है कि प्लीज़ एक बार उस वीडियो को देखिए। अगर आपको पसंद ना आए तो आप नेक्स्ट डे की जो करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड होगी उसको मत देखना, ये मैं आपसे कह रहा हूँ। लेकिन जो हम लोग वीडियो प्रोवाइड करवा रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है। प्लीज़ दोस्तों उस करंट अफेयर्स की वीडियो को आप जरूर देखिएगा। और आप सभी लोग जानते हैं कि करंट अफेयर्स जो है वो हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होती है, चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आपको करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। इसलिए प्लीज़ दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। पहले क्वेश्चन से आपका कि भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौता कब हुआ था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो भारत और पाकिस्तान के बीच अगर हम बात करें शिमले समझौते की, तो भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था जुलाई 1972 में, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट है। अगर हम थोड़ा डीपली बात करें तो 2 जुलाई को हुआ था, समझ रहे हैं, 2 जुलाई 1972 में, यानी कि आज से 2 दिन पहले, आज 4 जुलाई है, आज से 2 दिन पहले ही शिमला समझौता हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है, जल्दी बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो आप सभी लोग जानते हैं कहां पर है ये, बेंगलुरु में, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन के भारत के संविधान के निम्नलिखित संशोधनों में से किसके द्वारा भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए, जल्दी बताओ। यानी कि हमको यहाँ से एक बात पता चल रही कि जो मूल कर्तव्य हैं वो हमारा जो मूल संविधान बना था, जो हमारा संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, उसको मूल संविधान बोलते हैं। और पहला संशोधन हुआ था वो हुआ था 1951 में, ठीक है ना। लेकिन जो मूल संविधान हुआ था, बना था उसमें मूल कर्तव्य नहीं थे, मूल अधिकार मौजूद थे, मूल कर्तव्य नहीं थे। तो इसलिए मूल कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था 1976 में, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक बात और, इसलिए मैंने आपको ये सब बताया है क्योंकि एग्जामिनर पूछता है कि जब संविधान बनकर के तैयार हुआ था तो मूल कर्तव्यों को कौन से अनुच्छेद में रखा गया था? मेरे प्यारे बच्चे, मूल संविधान में मूल कर्तव्यों को रखा ही नहीं गया था, समझ रहे? फिर अनुच्छेद इक्यावन का में रखा गया इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, समझ रहे? बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया, फिर अनुच्छेद इक्यावन का में इनको रखा गया, ठीक है। चलिए हर चीज क्लियर है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सती प्रथा का अंत करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो सती प्रथा का अंत किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया था, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? दूसरा ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निमोनिया रोग का कारण क्या है? जल्दी बताओ, निमोनिया किसके कारण होता है? जल्दी बताओ। पंडित का टीका न्यू है, न्यू से हो गया निमोनिया। अब आप सोचोगे ये क्या बोल दिया सर आपने, ये एक ट्रिक है। पंडित का टीका न्यू है, ये जीवाणु से होने वाले रोगों की ट्रिक है। पा से प्लेग, डा से डिप्थीरिया, ता से तपेदिक, टा से हो जाएगा आपका टाइफाइड, का से हो जाएगा आपका कुष्ठ रोग, का ये वाले का से काला ज्वर, ठीक है। न्यू से हो जाता है आपका निमोनिया, क्या हो जाता है? निमोनिया। और हा से हो जाता है आपका हैजा। तो निमोनिया जो है वो जीवाणु के कारण होता है, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, समझ रहे? तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें पता होना चाहिए। वारसा किस देश की राजधानी है? आराम से बता सकते हैं अगर आपको पता है। वारसा, तो देखो वारसा जो है ये पोलैंड की राजधानी है। फिलीपींस की राजधानी क्या है? मनीला। नीदरलैंड की राजधानी क्या है? एम्स्टर्डम। डेनमार्क की राजधानी क्या है? कोपेनहेगन। तो ये सारी राजधानियां पता होना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चंस आता ही है, समझ रहे हैं ना, ये स्टैटिक जीके का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार में स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो देखो संसार में अगर हम बात करें स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील, तो सही आंसर हो जाएगा लेक सुपीरियर, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। एक वर्णांध व्यक्ति में किस रंग की पहचान नहीं होती है? यानी कि अगर किसी व्यक्ति को कलर ब्लाइंडनेस है तो वो किस रंग की पहचान नहीं कर पाएगा? तो वह लाल और हरे रंग की जो पहचान है वो नहीं कर पाएगा, समझ रहे? इसलिए जो आपका जैसे एएलपी के जो जॉब होती है उसमें कलर ब्लाइंडनेस वाले को लेते ही नहीं है। क्यों नहीं लेते? क्योंकि उसमें तो लाल और हरे का ही काम है, सिग्नल जो होते हैं वो लाल और हरे ही होते हैं, आप, आप लोगों को पता होना चाहिए, है ना। तो इसलिए उन, उनको लेते ही नहीं है जिनको कलर ब्लाइंडनेस होता है। विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो देखो अगर हम बात करें विश्व के सबसे छोटे पक्षी की, तो देखो हमिंग बर्ड, हमिंग बर्ड जो है ये विश्व की सबसे छोटा पक्षी है, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। और सबसे बड़ा पक्षी कौन है? सबसे बड़ा है शुतुरमुर्ग, और ये उड़ भी नहीं पाता है शुतुरमुर्ग, समझ रहे हैं? तो इसलिए आपका फिलहाल तो इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेपेटाइट किस धातु का अयस्क है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी बताओ। तो हेपेटाइट जो है ये किसका अयस्क है? लोहे का। बॉक्साइट किसका अयस्क होता है? एल्युमिनियम का, समझ रहे हैं? तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि सौर मंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह, तो शुक्र जो है ये सौरमंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह है, इसी को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं। पृथ्वी के समान बिल्कुल आकार का जो ग्रह दिखाई देता है उसको शुक्र ग्रह ही कहते हैं। साय का तारा भी इसी को कहते हैं, भोज का तारा भी इसी को कहते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन शुक्र ग्रह से आपके निकल के आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो देखो नीली क्रांति का जो संबंध है ये आपका मत्स्य उत्पादन से, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाले कौन थे? देखो सबसे पहले जो आपका आक्रमण किया था भारत पर वो किया था अरबों ने, ठीक है। कब किया था? ये किया था आपका, आप मान सकते हैं 1988 के आसपास या 1972 के आसपास, ठीक है। तो वो अरबों ने किया था। और सबसे पहला अरब आक्रमणकारी कौन था? वह था मोहम्मद बिन कासिम, जिसने 712 में किया था, ठीक है, 712 में। अब आप पूछ रहे होगे 1988 आपने क्या बोल दिया, वो मैंने दूसरी चीज़ बता दी, उसको आप हटा दीजिएगा। 712 ईस्वी में किया था मोहम्मद बिन कासिम ने, ठीक है। और मोहम्मद बिन कासिम जो था पहला सफल आक्रमणकारी था, समझ रहे हैं। इनसे पहले दो लोगों ने और करा था, एक तो था ओ, आ, आ, ओ, बुदेला और एक था अब्दुल्ला। इन दोनों लोगों ने करा था उससे पहले, मोहम्मद बिन कासिम से पहले, लेकिन वो लोग असफल हो गए थे। मोहम्मद बिन कासिम जो है वो सफल आक्रमणकारी था, ठीक है। कौन? मोहम्मद बिन कासिम। कब करा था? 712 ईस्वी में। इस ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और कौन था ये? अरब, एक अरब आक्रमणकारी था। और मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, जो जजिया कर है ना, सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने ही लगाया था, समझ रहे हैं? लेकिन अकबर ने आगे चल करके इसको समाप्त कर दिया था, ठीक है। भारत में पहली बार किस गवर्नर जनरल के समय तार और रेल सेवा प्रारंभ की गई थी? तो कब की गई थी? कब की तो छोड़ो, किसके समय की गई थी? तो लॉर्ड डलहौजी के समय की गई थी। और लॉर्ड डलहौजी का काम जो है वो कार्यकाल जो है 1848 से 1854 के बीच है। तो बस इसी बीच आपकी जो तार व्यवस्था है वो आपकी चालू की गई थी, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रेल व्यवस्था तो 1853 में थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। मुस्लिम लीग की का गठन कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर 65। तो मुस्लिम लीग का गठन हुआ था 1905 में। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा भूकंप के झटके। तीसरा ऑप्शन यहाँ भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शुष्क बर्फ निम्नलिखित में से किससे तैयार की जाती है? तो शुष्क बर्फ का दूसरा रूप होता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड से ही तैयार की जाती है। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? जल्दी बताओ। पानीपत की तीसरी लड़ाई की बात हो रही है, तो पानीपत का जो तीसरी लड़ाई हुए वो किस आ, किस वर्ष हुई थी? तो सही आंसर हो जाएगा 1761 में। अच्छा, किस किस के बीच हुई थी और कौन जीता था? इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि पानीपत का तीसरा युद्ध जो है वो 1761 में तो लड़ा गया था, लेकिन किन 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 के बीच लड़ा गया था और कौन जीता था इसमें, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? तो भारत में जो मौद्रिक नीति है ये भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है और भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हुई थी, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसका जो नेशनलाइजेशन है वो उन्नीस सौ उनचास में, यानी कि राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। दोनों ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। अल्पकालिक सहकारी या अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूति पत्र को क्या कहते हैं? तो म्यूचुअल फंड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? म्यूचुअल फंड, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। डब्ल्यूटीओ मुख्यतः निम्नलिखित में से किसको बढ़ावा देता है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तो ये किसको बढ़ावा देता है? जो डब्ल्यूटीओ ना, ये बहुपक्षीय व्यापार को बढ़ावा देता है, यानी कि चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो सही आंसर हो जाएगा आपका इकसठवां संविधान संशोधन। और कई बार आपसे ईयर भी पूछ लिया जाता है कि इकसठवां संविधान संशोधन एक्चुअल में हुआ कब था, तो ये कब हुआ था? 1989 में हुआ था। कब हुआ था? 1989 में, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। रिवॉल्वर का आविष्कार किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो रिवॉल्वर का जो आपका आविष्कार है ये सैमुअल कोल्ट ने किया था। किसने? सैमुअल कोल्ट ने, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। टीका किससे रोकथाम के लिए नहीं दिया जाता है? यानी कि किस किस की रोकथाम के लिए टीका दिया जाता है, अगर आपको ये पता है, और किसकी रोकथाम के लिए नहीं दिया जाता है तो आप आराम से निकाल सकते हैं। पोलियो के लिए टीका होता है, क्षय रोग के लिए होता है, चेचक के लिए होता है, लेकिन कैंसर की रोकथाम के लिए आपने कभी सुना ही नहीं होगा कि टीका, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। और कैंसर के अध्ययन को क्या कहते हैं हम? ऑन्कोलॉजी, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, तो इस बात को भी ध्यान रखना, ऑन्कोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन के चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है? चंद्रमा की बात हो रही, ध्यान रखना, जल्दबाजी में बच्चे जो है वो सूर्य का प्रकाश लगा देते हैं। तो देखो चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है, तो सही आंसर हो जाएगा 1.3 सेकंड। कहीं कहीं 1.2 सेकंड आपको लिखा हुआ दिखाएगा, दिखाई देगा, तो दिक्कत वाली बात नहीं है, 1.2 1.3 आपका बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और अगर सूर्य का प्रकाश पूछे, सूर्य का, सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक आने में 499 सेकंड का समय लेती है, अप्रोक्सीमेट देखा जाए तो लगभग 8 मिनट का समय लगता है, ठीक है। लेकिन जो तारे होते हैं, तारे, तारे का प्रकाश पृथ्वी तक कब, कितने समय पहुंचता है, तो वो पहुंचता है 4.2 वर्ष में। कब? 4.2 वर्ष में। तो तीन क्वेश्चंस यहाँ से मैंने आपको बताए, तो ये तीनों ही क्वेश्चंस आपको पता होना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। 25 इसलिए क्योंकि 5 क्वेश्चंस आने हैं आपके काय में गद्यांश में, और 7 क्वेश्चंस जो है आज मैं स्किप कर दिया हूँ क्योंकि आज थोड़ा मुझे काम है इस वजह से, ठीक है ना, हॉस्पिटल जाना है मम्मा को लेके इसलिए। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मैंने आपसे पूछा कि पानीपत की जो तीसरी लड़ाई है वो किन किन के बीच और कौन जीता था, उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।